दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताना लो बेंगलोर और कोलकाता के बीच जो मैच होने वाला है उसमें प्रेडिक्शन मैच की जानकारी पूरी इस वीडियो में मिलने वाली है, जिसके अंदर मैं आपको बताना लो पिच रिपोर्ट से लेकर प्लेयर्स कौन से क्या परफॉर्मेंस रहा है, पिछले मैचों में क्या परफॉर्मेंस रहा है प्लेयरों का, और पिछले मैच में दोनों टीमों ने क्या परफॉर्मेंस रहा है, कौन सी टीम सबसे ज़्यादा मैच जीती है, कौन सी टीम सबसे ज़्यादा मैच हारी है, पहले बैटिंग करने वाली टीम कितनी बार जीती है और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम का क्या परफॉर्मेंस रहा है, सारी जानकारी आप इस एक वीडियो में जानने वाले हो। साथ में आप इस पिच के बारे में पूरी जानकारी जानोगे, हर एक प्लेयर्स का जो पिछला रोल रहा है, पिछले मैचों में क्या परफॉर्मेंस रहा है, इस ipl में क्या परफॉर्मेंस रहा है, लास्ट के मैचों में क्या परफॉर्मेंस रहा है, सारी जानकारी आप इस वीडियो में जानोगे। साथ ही ग्रैंड जो लीग आप dream11 बनाना चाहते हो तो वो कौन से प्लेयर्स जो है जो कि मैं आपको सजेस्ट करूंगा, इनमें से आप अगर बनाओगे तो आपका जीतना लगभग तय होगा। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं और जान लेते हैं हम यहाँ पे। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ मैच के बारे में। तो दोनों जो टीमें हैं, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ पिच के बारे में। तो ये जो पिच है काफ़ी छोटी पिच है, यहाँ पे चौके छक्के अच्छे खासे पड़ जाते हैं, छक्के अच्छे पड़ते हैं। इस मैच का जो रिपोर्ट है, चिन्नास्वामी स्टेडियम है जो कि RCB का होम ग्राउंड है, और यहाँ पे RCB का काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहता है। RCB का होम ग्राउंड है चिन्नास्वामी स्टेडियम। यहाँ की जो पिच है ना वो फ्लैट पिच है, अच्छा स्कोर बनती है, कोई भी टीम खेलते हैं तो अच्छा खासा स्कोर यहाँ पर बनता है, क्योंकि यहाँ पे जो पिच है वो टोटल ले दे के बात करें तो बेस्ट मैन लाइक पिच है। ठीक है, यहाँ पे बॉलरों की अच्छी खासी पिटाई होती है। अब बात करते हैं यहाँ पे हम कि RCB और KKR का जो टोटल मैच हुआ, इन दोनों के एक दूसरे के विरुद्ध जो मैच हुआ, अभी तक का जो रिपोर्ट है मैचों में वो 156 मैच हो चुके हैं। दोनों ने एक दूसरे के विरुद्ध 156 मैच खेले हैं, जिसमें से जो टीम ने फर्स्ट बैटिंग की वो 69 मैच जीती है, और जो सेकंड डाउन मतलब सेकंड बार जो बैटिंग करी है जिस टीम ने, बॉलर वाली जो टीम है वो सेकंड बार जिसने बैटिंग की है वो 85 मैच जीती है, और 2 मैच दोनों के बीच टाई रहा है। तो इस तरह से इन दोनों का परफॉर्मेंस रहा है। इसके बाद इस पिच का जो हाई स्कोर है वो 263 है, जो कि अभी तक के ipl का सबसे ज़्यादा था, और अब वर्तमान में हैदराबाद ने इसको तोड़कर 277 कर दिया है। इस पिच में लास्ट में 25 मार्च को खेला गया था मैच, जो कि RCB और पंजाब के बीच था, जिसमें RCB ने पंजाब को हरा दिया था। लास्ट के ओवर में RCB जीती थी। पंजाब ने इसमें 176 रन बनाए थे 6 विकेट खोकर 20 ओवरों में, और RCB ने 178 रन बना दिए थे 19 ओवर की 2 बॉलों में कंप्लीट कर दिया था मैच, और 4 विकेट से मैच जीत गई थी। अगर फर्स्ट इनिंग की बात करें तो फर्स्ट इनिंग में 4 विकेट फास्ट बॉलरों को मिले हैं और सेकेंड मतलब 2 विकेट है स्पिनरों को, और सेकेंड इनिंग में भी 4 फास्ट बॉलरों को और 6 जो कि 2 है वो स्पिनरों को, यानी ले दे के 6-6 विकेटों का यहाँ पर रहा है। मतलब 8 विकेट फास्ट बॉलरों को मिले और 4 विकेट स्पिनरों को मिले हैं। इस बीच में लास्ट लास्ट के 4 मैचों में फास्टरों को 30 विकेट मिले हैं, जिसमें से फर्स्ट इनिंग में 16 फास्टरों का जो 30 विकेट मिले उसमें फर्स्ट इनिंग में 16 मिले तो सेकंड इनिंग में 14 विकेट मिले हैं, ठीक है। तो ये है इसकी लास्ट के 4 मैचों में दोनों टीमों का कैसा परफॉर्मेंस रहा है। तो लास्ट में जो 4 मैच हुए हैं इन दोनों टीमों के बीच, केकेआर और आरसीबी के बीच, तो इसमें जो 3 मैच जीती है केकेआर और एक ही मैच जीती है आरसीबी। तो अभी का जो आज का मैच है उसमें लगभग 60% चांस है आरसीबी के मैच जीतने के, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पे हम इसमें हमारे जो लास्ट प्लेयर्स रहेंगे वो किस टाइप के रहेंगे, कैसे रहेंगे। तो लास्ट के जो 4 मैच हुए उसमें जो ड्रीम टीमें रही है, मतलब जिन्होंने 1-1 करोड़ रुपए विन किए हैं, जो टीमें रही है लास्ट की, उनमें जो कॉमन प्लेयर्स थे उसमें खासकर विराट कोहली थे, जिसमें जितने ने भी मतलब dream11 जीती है 2021 से अभी तक की, जो उसके अंदर विराट कोहली का अच्छा खासा परफॉर्मेंस रहा है और सुनील नारायण का जो काफ़ी बढ़िया रहा है लास्ट की dream11 में कॉमन रहे, इन ये चले तो ये dream11 जीते हैं, ठीक है। तो ये हो गया है। और उसके बाद जो वरुण चक्रवर्ती है, ये भी लास्ट की जो टीमें रही उसमें dream11 में जो वाइस कैप्टन और कैप्टन का रोल भी किया है, जो कि 1 करोड़ वाली जो लीग 1 जीती है उसके अंदर तो काफ़ी अच्छा खासा परफॉर्मेंस रहा है, जिसमें विराट कोहली कॉमन रहे, सुनील नारायण और वरुण चक्रवर्ती, ठीक है। Varun Chakravarthy captain vice captain भी रह चुके हैं dream11 के, जो कि ग्रैंड लीगों की बात हो रही है यहाँ पे। बात करते हैं यहाँ पे कि जो अगर बात करते हैं यहाँ पे हम केकेआर की, तो केकेआर में जो 7 प्लेयर्स है वो किस टाइप से 6 से 7 प्लेयर, मतलब 5 से 6 प्लेयर हम कौन से ले सकते हैं। तो खासकर अगर बात करते हैं यहाँ पे बॉलरों की, तो पहले बॉलरों की बता देता हूँ मैं आपको। जो बॉलर है तो बॉलरों में किस किस के पूरे ओवर डलाए गए, तो सुनील नारायण जो कि पूरे 4 ओवर डाल सकते हैं, पूरे 4 ओवर डाल सकते हैं, डालेंगे ही, और स्टार्क के भी पूरे 4 ओवर डालेंगे और वरुण चक्रवर्ती भी पूरे 4 ओवर डालेंगे। तो ये जो 3 है बॉलर, ये इनके पूरे 4-4 ओवर डालेंगे। उसके बाद रसेल के 2 से 3 ओवर डाल सकते हैं, 3 ओवर कंफर्म लगभग डाल सकते हैं अगर अच्छा रहा तो। और हर्षित राणा जो कि अभी लास्ट में जो मैच जिताया था इन्होंने 13 रन चाहिए थे एक ओवर में, और इन्होंने 5 रन से मैच जिता दिया था, लास्ट में विकेट ले लिए थे 2। तो ये भी बढ़िया रोल रहेगा, इनके भी कम से कम 3 ओवर डलवा सकती है आरसी, इसके भी 3 ओवर डलवा सकते हैं केकेआर, ठीक है। तो केकेआर के ये बॉलिंग वो रहेगा। उसके बाद में चाहेंगे तो ये शर्मा को 2 से 3 ओवर भी डलवा सकते हैं। तो ये है केकेआर के बॉलिंग के जो बॉलर है उनके कि कौन कौन से कितने ओवर डलवा सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पे हम कि इनके जो बेस्टमैन रहेंगे और जो हमारी 5 से 6 जो खिलाड़ी रहेंगे वो कौन से रहेंगे केकेआर की तरफ से। तो हम किस में किस किस को ले सकते हैं, इसमें हम फिलिप्स को ले सकते हैं, फिलिप सॉल्ट को ले सकते हैं, जो कि अभी लास्ट का जो काफ़ी बढ़िया मैच हुआ है जिसके अंदर अच्छा खासा बैटिंग की है इन्होंने, पहला मैच ही था और उसके अंदर इन्होंने 56 रन बनाए हैं, जो काफ़ी बढ़िया मददगार रही है टीम के लिए। उसके बाद सुनील नारायण जो कि अभी लास्ट के मैच में तो चले नहीं है इतना अच्छा खासा, पर अच्छा परफॉर्मेंस रहा है इनका, काफ़ी बढ़िया रहा है सुनील नारायण का। उसके बाद जो है कि रिंकू सिंह श्रेयस अय्यर काफ़ी बढ़िया बैट्समैन है, रसेल है और मिचेल स्टार्क और वरुण चक्रवर्ती, ये जो प्लेयर्स होने जिसका भी मैंने आपको बताया ये 7 प्लेयर्स है, इनमें से एक आध आप ड्रॉप कर सकते हो आपके हिसाब से। 7 प्लेयर्स जो है जो काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है KKR का, जो कि RCB के विरुद्ध अच्छा खासा रहा है, जिसमें वरुण चक्रवर्ती काफ़ी फेमस रहे हैं RCB के विरुद्ध, और सुनील नारायण, ठीक है, जो इनका मतलब अच्छा खासा परफॉर्मेंस रहा है RCB के विरुद्ध। और रसेल ने काफ़ी अच्छा खासा बैटिंग करी थी पिछले मैच में, आपने देखा होगा, ठीक है। फिलिप सॉल्ट की बात करें तो लास्ट का जो मैच था इस ipl का, इस मैच में इन्होंने 54 रन बनाए तो काफ़ी बढ़िया है, और इनका पहले मैच है इसके RCB के विरुद्ध, तो काफ़ी बढ़िया फॉर्म में है, तो अच्छा खेल सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं अगर सुनील नारायण की, तो इन्हें क्यों जो प्रेजेंट में जो पिच है ये काफ़ी बढ़िया है इनके लिए भी। इन्होंने जो लास्ट के मैच उन खेले उसमें हालांकि विकेट नहीं मिले थे इनको, और एक और मैच खेला था जिसमें 10 रन बनाए थे, एक विकेट लिया था, एक में 27 रन कोई भी विकेट नहीं मिला था, 10 रन ऐसे करके ये ऑलराउंडर है तो काफ़ी बढ़िया। और जो रिसेंट में जो अभी मैच हुआ था इसके अंदर इन्होंने 2 रन बनाए थे और एक ही विकेट इनको मिला था। ये जो ipl का भी मैच हुआ था पिछला जिन्होंने ये खेला था। उसके बाद बात करते हैं इसी में कि जो श्रेयस अय्यर है, श्रेयस अय्यर का भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस रहा है, पर अभी जो रिसेंटली जो मैच हुए थे इसके अंदर इन्होंने कोई भी रन नहीं बनाए थे। और इस पिच की बात करें तो इन्होंने लास्ट के 2 पारियों में एक में 5 रन एक में 53 रन बनाए थे। बात करते हैं हम यहाँ पे नीतीश राणा की। जो नीतीश राणा है वो भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है इस पिच पर। लास्ट की 2 पारियों में 37 और 48 रन बनाए हैं उन्होंने इस पिच में चिन्नास्वामी स्टेडियम में। और पर जो अभी लास्ट का जो मैच हुआ था उसमें 9 रन ही बनाए थे। और RCB की बात करें तो RCB के विरुद्ध इनको जो लास्ट पारी है वो 48 रनों की है, और उसके पहले 1 रन, 10 रन, 23 रन और 18 रन ऐसा कुछ है, ठीक है। और इस ग्राउंड की बात करें तो इस ग्राउंड पर काफ़ी मीडियम परफॉर्मेंस रहा है। बात करते हैं यहाँ पे रिंकू सिंह की, जो कि काफ़ी खतरनाक खिलाड़ी है रिंकू सिंह, जो कि ज़्यादातर अधिकतर नाबाद ही रहते हैं। जो लास्ट का मैच था रिंकू सिंह का, अभी हाल ipl में ही अभी जो लास्ट जो मैच खेला था इन्होंने, इसमें 23 रन इन्होंने बनाए थे। और अगेंस्ट RBC के विरुद्ध 18 रन लास्ट के जो मैच था पिछले साल का, उसमें 18 रन नाबाद रहा है, 46 रन है और 6 रन है, ठीक है। तो ये जो नाबाद है ज़्यादा रहते हैं। और अभी जो अफगानिस्तान के मैच हुए थे इनके विरुद्ध, तो उसमें भी गया 69 रन नाबाद, 9 रन और 16 रन, ऐसे तीनों पारियों में नाबाद नाबाद रन इन्होंने बनाए थे। तो अच्छा खासा मैच, मतलब अच्छा खासा फिनिशर है और काफ़ी बढ़िया है और अभी अच्छे फॉर्म में है, तो ये काफ़ी बढ़िया है रिंकू सिंह। इनके बारे में भी काफ़ी बढ़िया पिच का अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। बात करते हैं यहाँ पे हम कि यहाँ पे अगर बात करते हैं रामदीप सिंह की, तो रामदीप सिंह अभी हाल जो ये मैच है इस ग्राउंड पर पहला मैच खेलने वाले हैं। और ये जो है अगेंस्ट RBC के 6 रन है इनके, जो पिछली बार खेले थे इन्होंने 35 रन अभी इसी ipl में इन्होंने बनाए हैं, अभी हाल 2024 की बात हो रही है यहाँ पे। और बाकी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है इनका। और भी बात करते हैं यहाँ पे रसेल की, आंद्रे रसेल जो कि अभी लास्ट का जो मैच हुआ था जो कि काफ़ी बढ़िया मैच था, जिसके अंदर 64 रन नाबाद बनाए इन्होंने और 2 विकेट भी लिए हैं जो काफ़ी बढ़िया होते हैं। और RBC की बात करें तो RBC के विरुद्ध भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस रहा है, 1 रन 2 विकेट ऐसे करके 25 रन कोई विकेट नहीं, 3 विकेट, ऐसे मतलब अच्छा खासा इन्होंने क्या करा है, अच्छा खासा परफॉर्मेंस करा है। 31 रन बना, मतलब कई विकेट भी ले रहे हैं तो बॉलिंग भी कर रहे हैं, मतलब बैटिंग भी कर रहे हैं, ऐसा करके अच्छा खासा परफॉर्मेंस इनका रहा है। और इस ग्राउंड की बात करें तो 1 रन 2 विकेट, 48 रन तो विकेट नहीं मिला, मतलब ऐसे करके 3 विकेट ले लिए तो रन नहीं बने, ऐसा करके मतलब अच्छा खासा ऑलराउंडर है, काफ़ी बढ़िया खिलाड़ी है। और बात करते हैं स्टार्स की, जो कि सबसे ज़्यादा महंगे प्लेयर है आर जिसको KKR ने ख़रीदा है। तो ये अभी जो लास्ट का मैच था इसमें इनको कोई भी विकेट नहीं मिला और अच्छी खासी इनकी पिटाई हुई है। बाकी काफ़ी बढ़िया बॉलर है ये। और जो अभी लास्ट इस ग्राउंड का जो रिकॉर्ड है इनका, पिछले मैच में कोई विकेट नहीं मिला था और उसके पहले 4 विकेट, 1 विकेट, 1 विकेट इनको मिला था। ये इसकी रिपोर्ट है, ठीक है। इसी प्रकार से अगर हम बात करते हैं तो हमारे जो 7 प्लेयर्स रह गए हैं वो यही रह गए कि फिलिप्स साल्ट KKR की तरफ से लेंगे हम, सुनील नारायण, श्रेयस अय्यर हो गया, रिंकू सिंह, रसेल मिचेल और वरुण चक्रवर्ती। ये 7 में से आप एक आध को ड्रॉप कर सकते हो आपके हिसाब से, ठीक है। मैंने आपको इनके बारे में बता दिया। अब बात करते हैं यहाँ पे हम RCB की बात करते हैं तो हम विराट कोहली को यहाँ पर लेते हैं। अगर बॉलर की बात करें तो बॉलरों में कौन कौन है, जोसेफ है, सिराज है, यश दयाल है, मैक्सवेल है, मयंक दागर है और कैमरून ग्रीन है, जो कि अच्छी खासा ऑलराउंडर है और अच्छी खासी बैटिंग करते हैं और बॉलिंग भी कर लेते हैं। तो इसमें अगर 4-4 ओवर की बात करें तो जोसेफ को पूरे 4 ओवर डलवाएंगे, जो कि RCB वाले हैं, पूरे 4 ओवर इसके हो जाएंगे, सिराज के 4 ओवर हो जाएंगे और मैक्सवेल के 4 ओवर डलवा सकते हैं क्योंकि पिच के हिसाब से और ये बॉलिंग के हिसाब से काफ़ी बढ़िया बॉलिंग करते हैं ये, तो इनके तो 4-4 ओवर हो ही जाएंगे। उसके बाद यश दयाल है जिसके 3 से 4 ओवर डलवाएंगे, ये मयंक दागर होगा मैच में अगर खेलेंगे तो 2 से 3 ओवर इनके भी डलवाएंगे और कैमरून जो ग्रीन काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर है तो 2 से 3 ओवर इनके भी हो जाएंगे, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पे हम कि हमारी जो टीम रहेगी हमारी RCB की, हमारे RCB में कौन कौन से प्लेयर्स जो कि टीम में रखना ही है, जिसमें से विराट कोहली को तो रखना ही है क्योंकि हर एक जो dream11 रहती है उसके अंदर विराट कोहली का अच्छा खासा रोल रहता है, डू प्लेसिस का रहता है, कैमरॉन ग्रीन काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस है, मतलब ये 3 हो गए। उसके बाद में मैक्सवेल को भी ले लेना है, दिनेश कार्तिक आप रख सकते हो ऑप्शन के तौर पे अगर आपके पास में एडजस्ट में हो तो ठीक है, काफ़ी बढ़िया है, हालांकि ये मैच विनिंग पारियाँ खेलते हैं। उसके बाद मोहम्मद सिराज को आपको लेना ही है और अल्जारी जोसेफ ऑप्शन और दयाल को भी आप ऑप्शन में रख सकते हो। तो ये देख सकते हो, अब इन दोनों में आप कंपेयर कर लेना। इन दोनों टीमों के मैंने आपको 14 के आसपास समथिंग प्लेयर बताए हैं, इनमें से आप अपनी ग्रीन dream11 वाली टीम बनाकर आप इसमें एक्सपेरिमेंट करके बना सकते हो। कैप्टन में आप देख लेना अच्छा खासा परफॉर्मेंस किसका रहा है, अभी पिछले मैचों में भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है, तो वो देख लेना। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलना।